Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज हम अपने Recursion Concepts And Questions के playlist का वीडियो नंबर 8 करने जा रहे हैं। ओके, और स्टार्ट करने से पहले थोड़ा मोटिवेशन। देखो, coding is not just about building things but about continuously learning and improving. ठीक है, हमेशा लर्न करते रहना, आपका लर्निंग कर्व हमेशा इंक्रीजिंग होना चाहिए। ठीक है, और कीप लर्निंग एंड अपस्किलिंग, यही आपको हेल्प करने वाला है फ्यूचर में। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज का प्रॉब्लम है Merge Sort, काफ़ी फेमस एल्गोरिदम है सॉर्टिंग का। ठीक है, और काफ़ी बढ़िया यूज़ है Recursion का इसमें। ओके, तो इसीलिए मैंने अपने Recursion के playlist में इस Merge Sort को भी ऐड किया है। तो मैं आपको पहले तो ये समझाता हूँ कि Merge Sort क्या कहता है, राइट। ठीक है, जो कहता है वो करेंगे और उसके बाद देखेंगे Recursion कैसे हेल्प कर रहा है हमारा। ठीक है, और Recursion बिल्कुल वैसे ही लिखेंगे जैसे हमने अभी, अभी तक समझते आ रहे हैं कि सिंपल सा एक स्टोरी बनाएंगे, ठीक है, और स्टोरी के हिसाब से कोड करेंगे और ट्रस्ट करेंगे अपने Recursion पे कि वो हमारा काम कर देगा। ट्रस्ट योर Recursion, जो भी आपने लिखा है। ठीक है, अब देखो ध्यान दो, तो Recursion पहले कहता क्या है, सॉरी, Merge Sort पहले कहता क्या है, पहले वो देख लेते हैं। Merge Sort ये बोलता है कि जो अरे आपको दे रखा है उसको आपको सॉर्ट करना है इंक्रीजिंग ऑर्डर में। ठीक है, इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग में आपको इसको सॉर्ट करना है। तो सॉर्ट करने का उसने बहुत बढ़िया तरीका बताया। उसने बताया कि आपका जो अरे गिवन है ना, जिसको आपको सॉर्ट करना है, उसका स्टार्टिंग पॉइंट ले लो। मान लेते हैं ये स्टार्टिंग पॉइंट है लेफ्ट, मान लेते हैं ये एंडिंग पॉइंट है राइट। ठीक है, दोनों का आप मिड पॉइंट निकालो तो मिड पॉइंट आएगा इंडेक्स नंबर 1 आएगा ना, mid is equal to zero plus three by two, क्या आया, 1 आया। तो ये अपना आपका मिड पॉइंट है। तो इसने बोला कि इन दोनों दो अलग-अलग हाफ में जो आपका अरे टूटा है, दोनों को अलग-अलग आप भेज दो और उनको बोलो सॉर्ट कर देने को। ठीक है, मान लेते हैं ये 3 2 था आपका। ठीक है, तो इस सब अरे के लिए लेफ्ट पॉइंट क्या है और इस सब अरे और राइट पॉइंट क्या है, ये है, और जो रिमेनिंग सब अरे है उसका लेफ्ट ये है और इसका राइट ये है। ठीक है, 1 5। तो पता है क्या बोलता है कि आपको इतने बड़े अरे को सॉर्ट करना था ना, मान लेते इतना बड़े अरे आपसे सॉर्ट नहीं हो पा रहा है, तो आपने क्या किया, दोनों को हाफ हाफ में तोड़ दिया और आपने बोला भाई इन दोनों को सॉर्ट करके ले आओ मेरे लिए। ठीक है, तो मान के चलते हैं आपने समहाउ इन दोनों को सॉर्ट कर दिया, मान के चलते हैं। ठीक है, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ कि अगर ये दोनों सॉर्ट हो जाते हैं तो क्या हो जाएगा, ये ऐसा हो जाएगा कुछ 2 3 हो जाएगा, और ये सॉर्ट हो जाएगा तो ये वन कॉमा फाइव बन जाएगा। ठीक है, तो अब देखो क्या बोलता है ये, याद है इसने क्या बोला था, इसने बोला था कि भाई मैं पूरे को तो सॉर्ट नहीं कर पाऊंगा, मैं हाफ हाफ करके तुम दोनों को भेज देता हूँ, तुम उन दोनों हाफ को सॉर्ट कर दो और उन दोनों हाफ जो सॉर्टेड होंगे, देखो ये सॉर्टेड हाफ है, ये भी सॉर्टेड हार्ड हाफ है। तुम मुझे बस दोनों सॉर्ट हाफ को सॉर्ट करके दे दो, मैं दोनों को मर्ज कर दूंगा इन सॉर्टेड, ठीक है। दोनों को मर्ज कैसे करूंगा, ऐसा मर्ज करूंगा कि वो सॉर्ट हो जाए, उसकी सॉर्टेड ही रहे। तो ये पता क्या करेगा, ये बस मर्ज का काम करेगा, ठीक है। हम यहाँ पर मर्ज का काम करेंगे। तो देखो मर्ज कैसे करेंगे, पहले तो देखा मैंने, अच्छा है लेफ्ट साइड वाला अरे ये है, राइट साइड वाला अरे ये है, ठीक है। तो दोनों ऑलरेडी सॉर्टेड है, क्योंकि मैंने क्या बोला था कि इन दोनों को सॉर्ट करके ले आना, कैसे लाएगा वो हमारा टेंशन नहीं है, ठीक है। तो इसने क्या बोला कि ठीक है सॉर्ट करके ले आना, मैं दोनों को मर्ज कर दूंगा, एक आई पॉइंटर यहाँ रखा, एक जे पॉइंटर यहाँ रखा, ठीक है। अब देखो ध्यान देना, इस आई का जो ये है, इस आई का जो वैल्यू है टू है ना, और इस जे पॉइंटर का जो वैल्यू वन है, दोनों में से छोटा कौन है, दोनों में से छोटा ऑब्वियसली वन है, ठीक है। तो अब देखो क्या करेंगे, ये जो अरे था ना हमारा ओरिजिनल अरे, उसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, उसका स्टार्टिंग पॉइंट ये एल है ना, तो एल से भरना स्टार्ट करेंगे वैल्यू को, ठीक है। तो आईथ पॉइंटर और जे पॉइंटर दोनों में वैल्यू किसकी छोटी है, इसकी छोटी है, तो मैंने क्या किया, वन को यहाँ डाल दिया, ठीक है, वन को डाल दिया यहाँ पर, ठीक है। तो जे को आगे बढ़ा देते हैं। अब देखते हैं आईथ पॉइंटर में जो वैल्यू है और जे पॉइंटर में जो वैल्यू, दोनों में छोटा कौन है, आईथ पॉइंटर। तो आई पॉइंटर में वैल्यू टू है ना, तो मैंने यहाँ पर हटा के टू डाल दिया और आई को आगे बढ़ा दिया, ठीक है। अब आईथ और जे पॉइंटर में छोटा वैल्यू किसका, आई का है, तो मैंने यहाँ पर आई की वैल्यू डाल दी और आई को आगे बढ़ा दिया। देखो आई अब आउट ऑफ बाउंड हो गया है, है ना। तो जे तो ऑब्वियस है राइट साइड वाले अरे में जितना बचा हुआ होगा वो इसको डाल देंगे यहाँ पर, ठीक है। तो याद करो यहाँ तक हमने भर दिया था वैल्यू, है ना, यहाँ तक भर दिया था। लास्ट में जितने बचे हैं वो यहाँ से उठा के डाल दो। जे पॉइंटर में फाइव है ना, चलो यहाँ पर फाइव डाल दिया, जे को आगे बढ़ाया, जे भी आउट ऑफ बाउंड हो गया, तो अब हम रुक जाएंगे, है ना। तो देखो हमने पूरे की पूरी वैल्यू भर दी और देखो ये सॉर्ट हो गया ऑलरेडी, ठीक है। तो Merge Sort यही बोलता है। Merge Sort क्या बोलता है कि मैं तुम्हें एक एंटिटी दूंगा, एक अरे दूंगा, जिसको मैं सॉर्ट नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि वो बहुत बड़ा है। तो मैं क्या करूँगा, मैं तुम्हें उन दोनों का हाफ हाफ दे दूंगा, ठीक है। तुम उन दोनों को मुझे सॉर्ट करके दे देना, ठीक है। और मैं उन दोनों को ऐसा मर्ज करूँगा ना, ऐसा मर्ज करूँगा कि वो ऑलरेडी सॉर्टेड फैशन में मर्ज हो जाएंगे। Merge Sort बिल्कुल सिंपली यही बोलता है वो, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं ना, एक बार पूरा फुल ड्राई रन मारते हैं कि देखते हैं Merge Sort कैसे काम करता है। स्टार्टिंग में एल यहाँ था, आर यहाँ पर था, ठीक है। इसने बोला मैं भाई इतने बड़े अरे को सॉर्ट नहीं कर सकता, तुम इन, मैं हाफ हाफ तुम लोगों को दे देता हूँ, तुम लोग उनको सॉर्ट करके मुझे दे देना। तो मैंने इसको हाफ दे दिया और इसको हाफ दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया थ्री कॉमा टू, क्योंकि मिड ये आया था ना, तो एल से एम तक का मैंने, एल से मिड तक का मैंने एक अरे ले लिया और एम प्लस वन से लेकर आर तक का दूसरा अरे ले लिया, वन से फाइव। इसका एल ये, इसका आर ये है और इसका एल ये, इसका आर ये है। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो अब देखो फिर, फिर यही कहानी होगा ना, ये भी तो बोलेगा भाई मैं नहीं सॉर्ट कर सकता इतने बड़े अरे को, ये भी बोलेगा कि मैं इसको तोड़ने जा रहा हूँ, है ना, मैं इसको तोड़ने जा रहा हूँ, ठीक है।
तो अब देखो इसका मिड निकलेगा कुछ, है ना, इसका मिड निकलेगा तो देखो इसका इंडेक्स ज़ीरो था, इसका इंडेक्स वन था, है ना। तो इसका मिड निकालोगे तो क्या आएगा, इसका मिड आएगा ज़ीरो, है ना। तो इसका मिड मैं लिख देता हूँ, इसका मिड यही है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये बोलेगा कि भाई एल से लेकर मिड तक का मैं एक अरे तुमको दे देता हूँ, यानी कि इसने थ्री को यहाँ दे दिया और R M M plus one से लेकर आर तक का, मतलब यही वाला एक, एक सिंगल एलिमेंट टू, ठीक है। इसका देखो एल भी यही है और आर भी यही है, इसका एल भी यही है, आर भी यही है, ठीक है। तो अब ये, अब ये काम करते हैं, ये ट्री को भी ऐसे ही बढ़ा देते हैं, ठीक है। ये भी कुछ इस तरह टूटेगा, यहाँ पर वन, यहाँ पर फाइव, ठीक है। आ, देख लेते हैं, इसका इंडेक्स नंबर टू था, इसका इंडेक्स नंबर थ्री था ना, तो मिड कितना आता, mid is equal to two plus three by two, यानी कि फाइव बाई टू, यानी कि टू, है ना। यानी कि मिड आया मेरा ये, मिड मेरा यही आया। तो एल से लेकर मिड तक का ये अरे मिला और आर से लेकर एम प्लस वन से आर से तक ये अरे मिला मुझे, ठीक है। तो ये जो अरे मिला है इसका एल भी, स्टार्टिंग भी एल है यही है और एंडिंग भी यही है, इसका भी स्टार्टिंग यही है, एंडिंग भी यही है। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो अब देखते हैं अब क्या होगा आगे, फर्दर जब आएंगे तो आगे क्या होता है। देखो अब ध्यान दो, यहाँ पर देख रहे हो एल जो है वो is equal to is equal to R हो गया। पता है इसका मतलब क्या हुआ कि ऑब्वियस बात है सिर्फ एक ही एलिमेंट है, तो भाई एक एलिमेंट को आप क्या सॉर्ट करोगे, वो तो ऑलरेडी सॉर्टेड है, है ना। मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये तो ऑलरेडी सॉर्टेड है ना, ऑलरेडी सॉर्टेड, तो आपको कुछ नहीं करना है, है ना। आप बोल दो कि भाई ऑलरेडी सॉर्टेड है, थ्री का थ्री एज इट इज़ यही रहेगा, ठीक है। ये भी सिंगल एलिमेंट है तो ये भी यही बोलेगा कि भाई ये दोनों ऑलरेडी, ये तो ऑलरेडी सॉर्टेड है, टू का टू ही रहेगा, ठीक है। तो ये खुश हो गया, बोला चलो ठीक है, इन दोनों ने आंसर मुझे दे दिया है, मैं क्या करूँगा उन दोनों के आंसर को मर्ज कर दूंगा। तो ये बंदा सोच रहा है कि लेफ्ट वाले ने मुझे सॉर्ट करके दे दिया है और राइट वाले ने भी मुझे सॉर्ट करके दे दिया है, ठीक है, सॉर्टेड मिल गया। तो अब ये मर्ज करना स्टार्ट करेगा। आई पॉइंटर यहाँ रखा, जे पॉइंटर यहाँ रखा, ठीक है, और यहाँ से स्टार्ट करने का भरना। मान लेते हैं इसका पॉइंटर के है, ठीक है। देखो के कहाँ से स्टार्ट होगा, ऑब्वियस ये एल से स्टार्ट होगा, है ना, क्योंकि स्टार्टिंग पॉइंट ये एल था, ठीक है। तो देखते हैं आईथ पॉइंटर जे पॉइंट में छोटा कौन है, जेथ पॉइंटर छोटा है, तो जेथ पॉइंटर वाला वैल्यू को यहाँ लिख दिया, टू को यहाँ लिख दिया और जे को आगे बढ़ा दिया, ठीक है, जे को यहाँ आगे बढ़ा दिया, ओके। यहाँ पर टू था, यहाँ पर के था, है ना, और के भी सिंस इस के, के इंडेक्स की वैल्यू भरा गई है तो के आगे बढ़ जाएगा। अब देखते हैं, देखो जे आउट ऑफ बाउंड हो गया, राइट। तो आई में जितने बचे वैल्यू वो एज इट इज़ डाल दो अपने इस वाले अरे में, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आई पॉइंटर के वैल्यू को यहाँ डाल दिया, के यहाँ आगे आ गया, के भी आउट ऑफ बाउंड, यहाँ आई भी आउट ऑफ बाउंड हो गया, ठीक है। तो मतलब ये अरे सॉर्टेड हो गया, ये वाला अरे, है ना। तो इसने बता दिया ऊपर वाले को कि देख भाई मुझे सॉर्टेड अरे मिल गया अपने हाफ का टू कॉमा थ्री, ठीक है। सिमिलरली ये भी वही करेगा, राइट। ये वन देगा, ये इसको क्या देगा, फाइव देगा। बोलेगा कि भाई ये दोनों सॉर्टेड है, तो ये खुश हो जाएगा। ये क्या करेगा, उन दोनों को मर्ज कर देगा। यहाँ आई पॉइंटर रखा, यहाँ जे पॉइंटर रखा, यहाँ पर के पॉइंटर रखा। आई और जे में छोटा कौन है, वन है, तो के पॉइंट, के वाले पॉइंटर में वन लिख दिया, आई को आगे बढ़ा दिया क्योंकि आई यूज़ हो चुका है। अब आई आउट ऑफ बाउंड हो गया, जे आगे बढ़ चुका है, नहीं sorry I out of bound हो गया, तो जे जितना एलिमेंट बचा है उसको एज इट इज डालते जाओ। के को यहाँ लाया, जे में वैल्यू फाइव है तो यहाँ पर फाइव को डाल दिया, तो जे भी आगे बढ़ा, के भी आगे बढ़ा, सब आउट ऑफ बाउंड हो गया, हमारा ये अरे सॉर्ट हो चुका है। तो इसने सॉर्ट करके भेज दिया कि वन कॉमा फाइव ये मेरा सॉर्टेड अरे है। तो अब ये बंदा खुश हो गया कि चलो मुझे सॉर्टेड अरे मिल चुका है, लेफ्ट साइड से भी और राइट साइड से भी, मुझे बंद दोनों को क्या करना है, मर्ज करना है, ठीक है। तो फिर से वही चीज़ करेंगे, आई यहाँ पर आया, जे यहाँ पर रखा मैंने, ठीक है। अब देखो ध्यान देना, इस अरे का लेफ्ट क्या था याद है, ये था, इस अरे का राइट क्या था, ये था, ठीक है। मैंने के पॉइंटर ले लिया, ठीक है, जो एल से स्टार्ट होगा ना, क्योंकि यहाँ से वैल्यू भरना स्टार्ट करना है मुझे। तो आईथ पॉइंटर और जेथ पॉइंटर में वैल्यू छोटी किसकी है, जेथ पॉइंटर की। तो वन उठाया मैंने और यहाँ वन डाल दिया, तो जे प्लस प्लस कर दिया और के प्लस प्लस कर दिया, ठीक है। अब जेथ पॉइंटर और आईथ पॉइंटर में छोटा कौन है, आईथ पॉइंटर छोटा है। देखो इसकी वैल्यू दो है ना, तो मैंने यहाँ दो लिख दिया, ठीक है, के प्लस प्लस कर दिया और आई प्लस प्लस कर दिया, ठीक है। अब आईथ और जेथ पॉइंटर में छोटा कौन है, आईथ पॉइंटर, तो आईथ पॉइंटर में वैल्यू क्या है, थ्री है, थ्री को यहाँ लिख दिया, आई को आगे बढ़ाया, के को भी आगे बढ़ा दिया, ठीक है। अब देखो आई आउट ऑफ बाउंड हो ही गया है, तो अब रुक जाओ, है ना, रिमेनिंग जो एलिमेंट्स है सब डाल दो इसमें, के वाले में। फाइव बचा है, फाइव को यहाँ डाला, जे को आगे बढ़ाया, के को भी आगे बढ़ाया, सब आउट ऑफ बाउंड हो जाएंगे, तो ऑब्वियसली आपका काम खत्म हो चुका होगा। और अब देखो सही में आपका काम खत्म हो चुका है, ये अरे हमारा सॉर्ट हो गया। तो ये था कंप्लीट कैसे वर्क करता है Merge Sort, है ना, कंप्लीट Merge Sort कैसे काम कर रहा है रिकर्सिवली। इसको काम करने का मन नहीं था तो इसने क्या किया, दो हाफ में तोड़ के द-, दो Recursion मारा, पहले Recursion को फर्स्ट हाफ दे दिया, दूसरे Recursion को सेकंड हाफ दे दिया, है ना, और बोला कि भाई तुम मर्ज करके ले आओ मेरे लिए, सॉरी सॉर्ट करके ले आओ, मैं मर्ज वाला काम कर दूंगा, है ना। तो इसने भी वही किया, इसने बोला मु-, मुझे भी काम करने का मन नहीं है, इसने हाफ हाफ अपने Recursion वाले को, अपने फर्दर Recursion को कॉल कर दिया, ठीक है। तो देखा जाए तो ये क्लियर कट आपको ट्री Diagram दिख रहा है, ठीक है, है ना। अगर इसका लेंथ, इसका लेंथ अगर एन है तो देखो एन बाई टू इसका लेंथ है और एन बाई टू इसका लेंथ है, है ना। फिर यहाँ पर देखो इसका एन बाई फोर है, इसका भी एन बाई फोर है, इसका भी एन बाई फोर है, इसका भी एन बाई फोर है। तो लेंथ को ऑब्वियस बात है, लेंथ को आप हाफ हाफ करते चले जा रहे हो, लेंथ को हाफ हाफ करते चले जा रहे हो ना। तो पहले एन था, फिर आपने क्या किया, एन बाई टू में तोड़ा उसको, फिर एन बाई फोर में तोड़ा। अब कब रुके जाके, जब देखो लेंथ वन हो गया, है ना, जब लेंथ वन हो गया तो ऑब्वियस सी बात है आपको, आपको हंड्रेड टेन परसेंट पता चल चुका होगा कि एन को अगर आप हाफ हाफ करके तोड़ते जा रहे हो कब तक? वन तक। तो आप खुद बताओ कितना डेप्थ होगा भाई इस पूरे ट्री का, इस ट्री का कितना डेप्थ होगा? एन से एन बाई टू गए, एन बाई फोर गए, एंड सो ऑन, वन लेंथ जब हुआ तब रुक गए। तो भाई लॉग ऑफ एन उसका डेप्थ होगा, यानी कि depth is equal to log of n. इस पूरे ट्री का डेप्थ लॉग ऑफ एन है, ठीक है। और मैंने आपको बताया था टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कैसे निकालते हैं। आप ये देख लो कि कितना डेप्थ है उस ट्री का, लॉग ऑफ एन डेप्थ तो है, लेकिन याद करो आपको बार बार मर्ज भी करना पड़ रहा था, है ना। देखो याद करो यहाँ पर ये आपको कैसे मिला था, आपने इन दोनों को मर्ज किया था, फिर ये ऑर्डर सॉर्टेड ऑर्डर कैसे मिला था, आपने इन दोनों को मर्ज किया था। तो मर्ज करने में एन ऑपरेशन लगेगा ना, और आप हर लेवल पे मर्ज कर रहे हो, तो मर्ज में कितना लगता है, एन ऑपरेशन लगेगा ना, ठीक है। तो एन इंटू लॉग एन है इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, ठीक है, हमारे Merge Sort का। तो देखो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी मैंने इधर ही बता दिया आपको, क्योंकि सिंपल था इसको फिगर आउट करना, है ना। पहले तो लॉग एन मैंने क्यों लिखा, क्योंकि इसका लॉग एन डेप्थ है, ठीक है। और हर डेप्थ में आप कितना ऑपरेशन कर रहे हो, एन ऑपरेशन कर रहे हो। और ये एन पता है किसका है, मैं लिख देता हूँ, ये एन जो है वो मर्ज का है, बार बार आप मर्ज कर रहे हो, राइट। और ये लॉग एन क्यों है, क्योंकि आप बार बार एन को एन बाई टू में तोड़ा, फिर आप इसको एन बाई फोर में तोड़ा, कब तक, वन तक, है ना, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो time complexity O of n log n हो गया इसका। अब स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी देख लो। देखो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी में सबसे पहले तो एक चीज़ आपको क्लियर कट दिख रहा होगा कि ये जो हम Recursion बार बार कॉल कर रहे हैं, तो ऑब्वियस बात है, देख रहे हो कितना डेप्थ है इसका, लॉग ऑफ एन है ना इसका Recursion का डेप्थ, ठीक है। तो ऑब्वियस है Recursion का इतना स्पेस हमने ले लिया, लॉग ऑफ एन, ये किसका है, Recursion स्टैक ऑफ सिस्टम, क्योंकि हम Recursion कॉल कर रहे हैं ना। लेकिन हाँ, अगर इंटरव्यू बोलता है कि, अ, Recursion का जो स्पेस लग रहा है सिस्टम में उसको इग्नोर करना है, उसके अलावा आप कितना स्पेस ले रहे हो वो बताओ, ठीक है। तो वो अभी हम जब प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे वहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलो अब सिंपल सा स्टोरी लिखते हैं जो ऊपर सीखा हमने, उसी स्टोरी से देखो आप कोड भी लिख दोगे। सबसे पहला चीज़ क्या था कि आपको एक अरे दे रखा था जिसका साइज़ एन था, तो आपने क्या सोचा कि आप सिंपल सा एक, अ, स्टोरी लिखोगे जिसका नाम सॉल्व होगा, आप उसमें एक अरे को भेजोगे और उसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, जो भी अरे आपका इनपुट था वो भेजा आपने, उसका स्टार्टिंग पॉइंट ज़ीरो होगा और एंडिंग पॉइंट क्या होगा, एन माइनस वन होगा। स्टार्टिंग इंडेक्स और एंडिंग इंडेक्स, यही तो एल और यही तो आर है, है ना। स्टार्टिंग में तो यही था ना, ये रहा है मेरा जो इनपुट है ज़ीरो और एन माइनस वन, एल और आर, ठीक है। तो उसके बाद आपने क्या बोला कि भाई अब मैं क्या करूँगा, मैं इस पूरे अरे को सॉर्ट नहीं कर सकता एल से आर तक को, ठीक है। तो मैं एक मिड निकाल लूँगा, ठीक है, L plus R by two, ठीक है। या तो बहुत लोग ऐसे भी निकालते हैं, L plus R minus L by two, ऐसे भी करके निकालते हैं ताकि इंटीजर ओवरफ्लो ना हो, ठीक है। जस्ट लाइक बाइनरी सर्च। तो आपने मिडल निकाल लिया, मिडल इंडेक्स। उसके बाद आपने क्या बोला कि यहाँ पर मैं क्या करूँगा, दो लोगों को बोलूँगा कि भाई इसको पहला हाफ दे दूंगा अरे का, बोलूँगा भाई तू एक काम करना, तू एल से लेकर मिड तक के अरे को सॉर्ट करके ले आना, ठीक है। और ये क्या बोल रहा है दूसरा Recursion, ये बोल रहा है कि भाई तू ना मिड प्लस वन से लेकर, है ना, मिड, ये है मेरा मिड प्लस वन से लेकर आर तक को सॉर्ट करके ले आना, ठीक है। और जैसे ही तुम ले आओगे, मुझ-, मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं सिंपली मर्ज कर दूंगा, ठीक है। ये जो एल है ना और ये जो आर है, मैं सिंपली उन दोनों को मर्ज कर दूंगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो और उसके बाद लास्ट में एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि याद करो हम रुके कब थे अपने ट्री में, हम रुके कब थे, जब if length is one. Length one का मतलब पता है क्या हुआ कि जब L is equal to is equal to R हो जाए तो कुछ नहीं करना आपको, कुछ करना ही नहीं, ऑलरेडी सॉर्टेड है, रिटर्न मार दो, खत्म कहानी, ठीक है। इधर से रिटर्न मार दो
कि L is equal to is equal to R का मतलब क्या हुआ, देखो एलिमेंट सिर्फ एक ही है तो सॉर्ट करने की जरूरत ही नहीं, कुछ मत करो, रिटर्न हो जाओ, ठीक है। तो देखा है तो यही तीन चार लाइन है स्टोरी पॉइंट्स, और आपका कोड बहुत सिंपल हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। और मर्ज का भी मैंने आपको बड़ा सिंपल तरीका बताया था, दो पॉइंटर लेना है आई और जे, ठीक है, तो वो भी अभी हम लोग देख लेंगे, ठीक है। बट अभी तक जितना हमने स्टोरी पॉइंट सीखा, एक पॉइंट, दो पॉइंट, ये दो सॉल्व करा और ये वाला, इनके हिसाब से कोड देखते हैं कैसा दिख रहा है। तो देखो Simple Story To Code अभी हम लोग करने वाले हैं। मैंने क्या बोला, मैं सिंपल सा एक, अ, सॉल्व नाम का फंक्शन लिख दूंगा, सॉल्व, या तो इसका नाम Merge Sort रख देते हैं ज़्यादा मीनिंगफुल रखने के लिए, Merge Sort है ना, Merge Sort रख देते हैं। मुझे इनपुट में क्या मिला था, अरे मिला था, है ना, और इनपुट में मैंने दो और चीज़ें ली थी कि उसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है और एंडिंग पॉइंट क्या है, एल और आर, है ना। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ एल और आर, यहाँ तक तो सिंपल है, ठीक है। और मैंने बोल दिया था कि भाई मैं पूरा एल से लेकर आर तक के अरे को सॉर्ट नहीं कर सकता, ठीक है, तो मैं मिड निकाल लूँगा, है ना, L plus R minus L by two, ठीक है। मैंने मिड निकाल लिया और मैं बोल रहा हूँ कि भाई तू ना, अ, एल से लेकर अरे का एल से लेकर मिड तक को सॉर्ट कर देना, ठीक है, मतलब मैं उन पर ही Merge Sort कॉल कर दे रहा हूँ। और देखो यही है ट्रस्ट, मैं उससे उम्मीद कर रहा हूँ कि वो सॉर्ट कर देगा, मुझे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और मैंने क्या बोला कि जो सेकंड हाफ है, यानी कि इसी अरे का एम प्लस वन से लेकर, है ना, एल आर तक का जो सेकंड हाफ है, मैं ट्रस्ट कर रहा हूँ कि तुम उसको भी सॉर्ट करके ला दोगे, है ना, ट्रस्ट कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तुम उन दोनों को ले आओगे सॉर्ट करके, और जब तुम उन दोनों को सॉर्ट करके लाओगे तो मैं क्या करूँगा, मर्ज कर दूंगा, मर्ज नाम का एक फंक्शन लिख दूंगा मैं, ठीक है, जो क्या करेगा, उस अरे का, उस अरे में किनको किनको मर्ज करेगा, जो इससे मिला और जो इससे मिला, ठीक है। अब देखो ध्यान देना यहाँ पर,
अब जैसे ये एल से एम को इसने सॉर्ट कर दिया, देखो मेरा ओरिजिनल अरे ये था ना, ठीक है। मैंने उम्मीद क्या किया कि ये जो Merge Sort है एल से लेकर एम तक को ये सॉर्ट कर दिया होगा, है ना, इतना पार्ट सॉर्ट हो गया होगा। और मुझे ये भी उम्मीद है कि इसने इतने पार्ट को सॉर्ट कर दिया होगा, एम प्लस वन से लेकर आर तक को, ठीक है। अब बस मुझे क्या करना है, मुझे इन दोनों को, इन दोनों को मर्ज ऐसा करना है कि सॉर्टेड फैशन में वो मर्ज हों, ठीक है। तो मुझे बस मर्ज में क्या-क्या चीज़ें की जानकारी चाहिए कि भाई स्टार्टिंग पॉइंट क्या था, एल क्या था, ठीक है, मिड क्या था और आर क्या था, है ना। इसके हिसाब से मैं मर्ज कर लूँगा। तो देखो फ़ायदा क्या होगा मुझे कि अभी थोड़ा देर पहले मैंने जो अरे बनाया था यहाँ पर, ये एल था, ये एम था, ये आर था। मुझे मर्ज में यही एल एम और आर की ज़रूरत है बस। क्यों, मैं क्यों ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं, मैं सिंपल एक अरे बनाऊँगा एल नाम का, जिसमें इतने एलिमेंट्स होंगे, है ना, एल से लेकर एम तक के एलिमेंट्स होंगे। और एक और अरे बनाऊंगा जिसमें एम प्लस वन से लेकर एम प्लस वन से लेकर आर तक के एलिमेंट्स होंगे सारे, ठीक है। ये वही यही वाला चीज़ मैं बता रहा हूँ जो मैंने अभी डायग्राम बनाया था ना, ये देख रहे हो एल है, ये मेरा आर है, और दोनों को मैं मर्ज करूँगा इसमें ओरिजिनल अरे में, ठीक है। तो मैं यहाँ पर वही कर रहा हूँ कि मर्ज वाले फंक्शन में मैं क्या करूँगा, एल से लेकर एम तक का एक अरे बना लिया जिसका नाम एल रखा मैंने, ये एक अरे है, और एम प्लस वन से लेकर आर तक का एक अरे बना लिया जिसका नाम आर रखा मैंने, ठीक है। अब मुझे सिंपल क्या करना है, ये इन, इन दोनों अरे को जो खुद में ही सॉर्टेड है, है ना, क्योंकि ये हाफ तो सॉर्टेड था और ये हाफ भी सॉर्टेड था, इन दोनों अरे को मैं इन इस अरे में ओरिजिनल अरे में मर्ज करना स्टार्ट करूंगा। और वो भी मैंने आपको सिखा दिया था कैसे करेंगे, है ना। यहाँ आई पॉइंटर रखा, यहाँ जे पॉइंटर रखा और इसे इधर के पॉइंटर रखा, ठीक है। इन दोनों में जो जो छोटा एलिमेंट मिला मैं डालते चला गया, है ना, मैं डालते चला गया। और कोई भी ऐसा मोमेंट आया जब मान लेते हैं एल एग्जॉस्ट हो गया बस, बट are में एलिमेंट्स बचे हुए हैं, या फिर आर एग्जॉस्ट हो गया और एल में एलिमेंट्स बचे हुए हैं, तो कोई बात नहीं, जितने एलिमेंट्स बचे हुए हैं उसको एज इट इज़ मैं यहाँ पर डाल दूंगा अपने अरे में, जो मैंने ऊपर आपको दिखाया भी था ड्राई रन करते हुए, ठीक है। तो ये सिंपल सा आपका हो गया मर्ज फंक्शन, है ना। मर्ज फंक्शन में आपको एल, एम और आर मैंने क्यों भेजा वही मैं आपको बताना चाह रहा था ना। आपको हर एक लाइन ऑफ कोड का मतलब पता होना चाहिए। सिर्फ एल, सिर्फ एम और सिर्फ आर क्यों भेजा, क्योंकि इन तीनों से ही मैं आइडेंटिफाई कर लूँगा कि मेरा पहला हाफ कौन था, एल से एम, और दूसरा हाफ क्या था, एम से आर, एम, एम प्लस वन से आर, है ना। यहाँ तक क्लियर है। तो दोनों को मैं मर्ज कर दूंगा, बस ख़त्म कहानी। देखो कितना लाइन ऑफ कोड था, एक दो तीन चार लाइन ऑफ कोड है Merge Sort का। हाँ, और अलग से जो मर्ज फंक्शन है इसको आप लिख लेंगे अलग से, उसको फिर भी मैं अभी डिस्कशन करूंगा, उसके लिए अलग से मैं कोड दिखाऊंगा। बट लॉजिक मतलब एग्जैक्ट जो लॉजिक है Merge Sort का वो बस चार लाइन का है, देखो, है ना। और हाँ, सिंस मैंने आपको बता दिया था कि बेस केस क्या है, हम कब रुके थे याद है, जब L is equal to is equal to R हो गया था। इस केस में हमें क्या करना था, सॉर्ट करना ही नहीं था, कुछ नहीं करना था, इधर ही रिटर्न हो जाओ, क्योंकि एक ही एलिमेंट है।
ओनली वन एलिमेंट, तो कुछ सॉर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। कहानी आपका इधर ही खत्म हो गया, रिटर्न हो जाओ, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया, ओके। तो अब हम आ जाते हैं अपने मर्ज वाले फंक्शन पे, जो मैंने यहाँ पर डिस्कस किया कि मर्ज फंक्शन को कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो मर्ज फंक्शन बहुत ईजी है। मैंने क्या बोला था, मर्ज फंक्शन में मैंने अरे लिया है, एल लिया है, मिडल लिया है, मिडल इंडेक्स लिया और आर इंडेक्स लिया है, ठीक है। तो मैंने बोला था ना कि मैं दो अरे बना लूँगा, पहला अरे एल होगा, दूसरा अरे आर होगा। अब देखो पहले अरे जो एल है इसका साइज़ क्या होगा खुद सोचो। देखो एल से लेकर एम तक है ना, L L index number L और इंडेक्स नंबर एम तक है, तो इसका लेंथ कितना होगा, M minus L plus one length होगा। और आर का कितना था, एम प्लस वन से लेकर आर तक था ना, ठीक है। तो R minus M plus one minus one, तो प्लस वन माइनस वन कट जाएगा एनीवेज, तो आर माइनस एम हो जाएगा इसका लेंथ, ठीक है। तो मैंने क्या किया, अरे बना लिया और ये वाला अरे बना लिया, है ना। दोनों का लेंथ आपको पता है, मान लेते हैं ये एन वन है, ये एन टू है, दोनों का आपको लेंथ पता है, तो एन वन है लेंथ, इसका एन टू लेंथ है। आपने दोनों अरे को बना लिया। और अब आपको क्या करना है कि एल से लेकर एम तक के एलिमेंट्स को इस एल में डाल देंगे और एम प्लस वन से लेकर आर तक के एलिमेंट्स को इस आर में डाल देंगे, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। तो अब देखो ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। मैं क्या कर रहा हूँ, पहले एल को भर लेते हैं, ठीक है। For I is equal to zero, I is less than कितना लेंथ है, एन वन लेंथ है, है ना, आई प्लस प्लस, ठीक है। अब देखो ध्यान देना, बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैंने क्या किया, एल के आईथ इंडेक्स में देखो किसको डाल रहा हूँ, जो ओरिजिनल अरे है, है ना। याद करो ओरिजिनल अरे जो था उसका स्टार्टिंग क्या था, देखो तो यहाँ पर देखना ध्यान से, उसका स्टार्टिंग था एल ना और एंडिंग था आर, ठीक है। यहाँ पर भी देख लो, यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि ये जो दो अरे आपको दिख रहा है, मान के चलते हैं ये दो अरे खुद में सॉर्टेड है, खुद में ही सॉर्टेड है ये दोनों हाफ। इसका एल था, ठीक है, स्टार्टिंग इंडेक्स एल था ना, तो मैं वहीं से स्टार्ट करूँगा ना। अरे ऑफ, अ, मान लेते हैं इन, एक के नाम का इंडेक्स ले लेते हैं, वो भी एल से स्टार्ट हुआ, ठीक है। अरे ऑफ के इसमें असाइन कर दिया, ठीक है, और के प्लस प्लस करते चलो, ठीक है। इसका मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ के सारे एलिमेंट्स, इतने एलिमेंट्स इसमें डाल रहा हूँ, ठीक है। और देखो एल इंडेक्स से स्टार्ट हुआ ना के, ठीक है, वही मैं कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। अब एक और फॉर लूप लिखना है, क्यों, क्योंकि मुझे ये आर वाला अरे भी भरना है, राइट। तो देखो ध्यान दो, for I is equal to zero, I is less than N two है इसका लेंथ ना, आई प्लस प्लस, ठीक है। R of I is equal to array of K, है ना, और के प्लस प्लस, क्योंकि देखो के प्लस प्लस तो मैं यहाँ कर ही रहा हूँ ना, और के कहाँ से स्टार्ट हुआ था, एल से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। क्योंकि जो ये वाला अरे है, ये जो अरे है, है ना, ये खुद में ही इतने में सॉर्टेड है। इसका स्टार्टिंग इंडेक्स एल था, ये रहा के यहाँ से स्टार्ट किया तो एल इसके स्टार्टिंग एलिमेंट भरते गए भरते गए भरते गए, के यहाँ तक, के यहाँ तक आ गया होगा। अब के से लेकर आर तक के सारे एलिमेंट्स को इस यहाँ भरना है, आर वाले अरे में भरना है, तो वो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, ठीक है, एज सिंपल एज दैट। ये मर्ज का फंक्शन लिख रहे हैं, यहाँ पर कोई Recursion नहीं है, तो सिंपल है, ये तो आपको आता ही होगा, राइट। फिर भी मैं आपको लिख के बता देता हूँ। तो हमारा एल और आर रेडी हो गया है ना, तो अब बस मुझे क्या करना है, अब बस मर्ज कर देना, और क्या, now merge them in A R R, ठीक है। तो फिर से स्टार्ट करते हैं, एक वेरिएबल ले लेते हैं I is equal to zero, int J is equal to zero, ये किसको पॉइंट करेगा, एल को, ये आर को पॉइंट करेगा, है ना। और के is equal to L से स्टार्ट करेंगे, है ना। ये क्या है, मेरा ओरिजिनल अरे को पॉइंट कर रहा है, जहाँ पर मुझे एलिमेंट्स को डालना है उठा उठा के एल और आर से, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। अब एक काम करते हैं, स्टार्ट करते हैं। जब तक आई मेरा लेस देन एन वन रहेगा एंड एंड जे मेरा लेस देन एन टू रहेगा, तब तक मुझे एलिमेंट्स डालते चले जाना है, है ना। लेकिन कैसे डालना है वो देख लो, लॉजिक मैंने आपको बता दिया था कि अगर एल आई लेस देन या इक्वल टू आर जे हो, ठीक है, तो जो, जो छोटा एलिमेंट हो पहले उसको डालेंगे, राइट। तो अरे के केथ इंडेक्स पे मैंने किसको डाल दिया, एल ऑफ आई को डाल दिया, और के प्लस प्लस भी कर देंगे और आई प्लस प्लस भी कर देंगे, क्योंकि इन दोनों के एलिमेंट्स यूज़ हो चुके हैं, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ कि आर, आर जे पक्का छोटा रहा होगा, तो array of K is equal to R of jth index, K plus plus J plus plus. यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब वो के प्लस प्लस दोनों में हो रहा है ना, इधर भी हो रहा है इधर भी हो रहा है, तो कॉमन है ना, तो दोनों को बाहर निकाल दो ना, कॉमन को आप बाहर निकाल दो और क्या, के प्लस प्लस बाहर कर दो, ठीक है, ओके। तो बस ख़त्म कहानी, ये हमारा मर्ज हो गया, ये हमारा मर्ज हो गया। लेकिन मैंने आपको एक और चीज़ बताई थी कि मान लेते हैं कभी ऐसा हुआ कि आई पहले ही ख़त्म हो गया लेकिन जे अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है, ठीक है, या हो सकता है कि जे पहले ही ख़त्म हो गया लेकिन आई अभी ख़त्म नहीं हुआ है, है ना। तो उस केस में क्या करेंगे, जो रिमेनिंग एलिमेंट्स है उसको अरे में भरते चले जाएंगे। मतलब अगर जे ख़त्म हो गया और आई नहीं ख़त्म हुआ तो आई जब तक ख़त्म ना हो जाए तब तक मैं अरे में भरता रहूँगा आई के elements. Array K is equal to L of I, है ना, फिर आई प्लस प्लस और के प्लस प्लस, ठीक है। ये Recursion वाला पार्ट नहीं है क्योंकि देखो सारा सिंपल फॉर लूप है, बस आपको मर्ज करना है। मेन Recursion जो आपको सीखना था वो तो ये है ना, ये है, ये ट्रस्ट वाला, ट्रस्ट वाला कॉल है। मैंने ट्रस्ट किया कि ये दोनों, ये इन दोनों हाफ को मर्ज, सॉर्ट करके ला देगा, एल से एम तक, एम प्लस वन से आर तक, इतने हाफ सॉर्ट हो जाएंगे। उसके बाद मर्ज वाला काम तो मेरा है, वो मैं कर लूँगा, है ना। तो वही मेन पार्ट था। ये मर्जिंग तो सिंपल वाइल लूप करके आपको करना है। दूसरा केस क्या है कि मान लेते हैं आई खत्म हो गया होगा लेकिन जे नहीं खत्म हुआ था, तब जे को भी एग्जॉस्ट करना है हमें। अरे के में डालते चले जाएंगे आर ऑफ जे को, के प्लस प्लस और जे प्लस प्लस, ठीक है। बस कुछ नहीं, हमारा ख़त्म हो गया। ये हमारा सिंपल मर्ज फंक्शन था, ठीक है, हमने मर्ज कर दिया। तो ये तो मर्ज इजी है, मर्जिंग तो आप कर ही सकते हो ना, दो सॉर्टेड अरे उसको आप मर्ज आराम से कर सकते हो, ये आपने हज़ार बार कर भी रखा होगा। ये पार्ट तो आसान है। मेन इंपॉर्टेंट पार्ट था ये वाला, है ना, जो Recursion का ब्यूटी यही तो है, है ना। इसने बोला कि मैं नहीं सॉर्ट कर पाऊंगा एल से लेकर एम आर तक के एलिमेंट्स को, तो बोला कि मैं दोनों को हाफ हाफ में तोड़ देता हूँ, है ना, एल से लेकर एम तक और एम प्लस वन से लेकर आर तक, और मैं Merge Sort को कॉल कर दूंगा और उम्मीद करूंगा कि वो मेरे लिए सॉर्ट कर देगा दोनों हाफ को। और सिंस उसने अलग-अलग दोनों हाफ को सॉर्ट किया है तो मेरा फ़र्ज़ बनता है मैं उनको मर्ज कर दूं करेक्ट ऑर्डर में, राइट। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। और बहुत सिंपल सा एक और चीज़ आपको यहाँ पता चल चुका होगा कि देख रहे हो मैं एक्स्ट्रा स्पेस ले रहा हूँ, अ, यहाँ सॉर्टिंग के लिए, देख रहे हो एक्स्ट्रा स्पेस, स्पेस ले रहा हूँ। तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आप बोल सकते हो कि ओ ऑफ एन स्पेस ले रहा हूँ मैं, है ना, वर्स्ट केस में ओ ऑफ एन स्पेस ले रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ तक हमने स्टोरी लिखना तो बहुत अच्छे से सीख चुके हैं हम लोग, है ना। इसी को बोलते हैं ट्रस्ट करना। आपने सिंपली हाफ हाफ करके कॉल कर दिया और आप उम्मीद कर रहे हो कि वो सॉर्ट करके ला देगा मेरे दोनों हाफ को, और दोनों हाफ को सॉर्ट कर दिया, मैंने उन दोनों हाफ सॉर्टेड हाफ को मर्ज कर दिया सॉर्टेड ऑर्डर में, ठीक है। That is the beauty of Recursion, ठीक है। हमने टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी देख लिया है। तो चलो जल्दी से सेम स्टोरी को कोड में कन्वर्ट करते हैं, अ, अपने गीक्स फॉर गीक्स के आईडीई पर और सबमिट करके देखते हैं। तो चलो अब यहाँ पर गीक्स फॉर गीक्स के आईडीई में Merge Sort लिखते हैं। इसने, इसने क्लियरली बोल दिया कि दो ही फंक्शन है, Merge Sort और एक मर्ज, आपको इन दोनों को ही कंप्लीट करना है। तो पता है बेस केस हमारा क्या था कि अगर L is equal to equal to R हो जाता है, इसका मतलब पता है क्या हुआ कि भाई मेरा जो है सिर्फ एक ही एलिमेंट है, ठीक है, सिर्फ एक ही एलिमेंट है। या तो एक और बेस केस भी हो सकता है ना कि एल अगर greater than equal to R हो गया तो ऑब्वियस है वो इनवैलिड केस है मेरा, मतलब मेरा अरे खत्म हो चुका है और एल आर से आगे निकल गया तो वो इनवैलिड केस है। इस केस में रिटर्न हो जाओ, है ना, इस केस में आप रिटर्न हो जाओ, सॉर्टिंग करने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि अरे ख़त्म हो चुका है। और अगर सॉर्टिंग करनी है तो मैं इतने बड़े अरे को सॉर्ट नहीं कर पाऊँगा, मुझे हा-, हाफ हाफ में तोड़ दूंगा, आर मैंने सेल बाई टू तोड़ दिया, और मैं Merge Sort पर टेंशन डाल दूंगा कि भाई तुम्हारा, तुम पर है, तुम दोनों हाफ को सॉर्ट करके ले आना, एल से लेकर एम तक को सॉर्ट कर देना ठीक है, और अरेज एम प्लस वन से लेकर आर तक को सॉर्ट कर देना। तुम इतना कर दो, उसके बाद मर्ज का काम मैं कर दूंगा, है ना। मर्ज मैं कॉल कर दूंगा अरे एल कॉमा जो भी मिड है मेरा और आर, मैं उसको मर्ज करके ला दूंगा। बस मेरा इतना ही काम है, ख़त्म कहानी। अब बस हमें मर्ज लिखना है, ठीक है। देख लो यही ब्यूटी था असल में। ये जो फंक्शन है ना पहला वाला Merge Sort, उसमें जो आपने कोड लिखा है ना वही इंपॉर्टेंट था, ये इतना पार्ट Recursion में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही है, है ना। तो अब आते हैं अपने मर्ज फंक्शन पे। मैंने आपको बोला था सबसे पहले तो लेंथ निकाल लेते हैं कि जो मेरा एल वाला अरे होगा ना, लेफ्ट हैंड साइड वाला, उसका लेंथ क्या होगा, mid minus L plus one, और जो राइट साइड वाला जो अरे होगा उसका होगा M minus, sorry right side minus M, है ना। ये मैंने आपको दिखा दिया था। तो अब दो टेम्प्रेरी अरे बना लेते हैं, एल जिसका साइज एन वन है और आर जिसका साइज एन टू है, ठीक है। दो टेम्प्रेरी अरे बना लिया। अब भरना स्टार्ट करते हैं। For int I is equal to zero, I is less than N one, I plus plus. ये मैं किसको भर रहा हूँ, फिल एल, है ना, एल को भर रहा हूँ, ठीक है। तो अब देखो एल पे भर रहा हूँ, L of I is equal to A R R of कौन सा इंडेक्स होगा, हाँ उसका इंडेक्स स्टार्टिंग से यहाँ से होगा ना, int K is equal to L से स्टार्ट होगा। देखो क्योंकि इस अरे का स्टार्टिंग पॉइंट एल है, एंडिंग पॉइंट आर है, है ना। तो अभी मैं एल से एम तक को यहाँ पर भर रहा हूँ, के यहाँ पर क्या होगा, के, ठीक है, और इंडेक्स बढ़ाते चले जाओ, के प्लस प्लस। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। सिमिलरली मैं जिस तरह मैंने फिल एल किया है, मैं यहाँ पर फिल आर भी करूँगा, int I is equal to zero, यहाँ पर आर मैं भर रहा हूँ, R of I is equal to array of K, K plus plus, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। सिंस हमारा एल और आर रेडी हो चुका है, now merge them in A R R, ठीक है। तो int I is equal to zero ले लिया एल के लिए, int J is equal to zero ले लिया आर के लिए, है ना, आर वाले अरे के लिए, और के को एल से ही स्टार्ट करेंगे क्योंकि एल ही स्टार्टिंग पॉइंट है ना हमारा, ठीक है। अब चलो स्टार्ट करते हैं। कब तक, जब तक I less than N one हो and J less than N two हो, राइट। और अगर एल ऑफ आई में जो वैल्यू है वो less than equal to R of J हुआ, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, अरे ऑफ के में किसको डालूंगा, एल ऑफ आई को डालूंगा, ठीक है, और आई प्लस प्लस कर दूंगा। सिमिलरली अगर ऐसा नहीं हुआ तो ए आर आर ऑफ के में मैं आर ऑफ जे को डालूंगा और जे प्लस प्लस कर दूंगा, और के प्लस प्लस तो हो ही रहा है, वो तो बढ़ता ही रहेगा, राइट। यहाँ तक क्लियर हो चुका है। और इसके बाद मैंने आपको बता दिया था कि हो सकता है कि कोई एक अरे एग्जॉस्ट हो चुका हो और दूसरा ना हुआ हो। पहला केस क्या हो सकता है कि जे एग्जॉस्ट हो गया होगा लेकिन एन के एलिमेंट्स बचे हुए थे, ठीक है। तो इस केस में मैं बस ब्लाइंडली डालता चला जाऊंगा, एल ऑफ आई, है ना, आई प्लस प्लस और के प्लस प्लस, ठीक है। और दूसरा केस क्या हो सकता है कि आई ख़त्म हो गया होगा, मतलब एल ख़त्म हो गया होगा, एल वाला अरे, लेकिन आर ख़त्म नहीं हुआ होगा, तो मतलब J less than N two तक अभी नहीं गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आर ऑफ जे कर देता हूँ और यहाँ पर आई प्लस प्लस के साथ जे प्लस प्लस कर देता हूँ,
ठीक है, रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. और एक और ज़रूरी चीज़ मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, पहले इसको सबमिट करके देखते हैं। ए आर आर क्या है, M was not declared, M होगा यहाँ मिड होगा, मिड, ठीक है। एक और बहुत ज़रूरी चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर, पहले सबमिट करते हैं। हाँ ओके ग्रेट, सबमिट हो जाएगा, ठीक है। और टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी आपको पता चल चुका है, है ना। देखो इंडीड सारे टेस्ट केसेस पास हो गए हैं। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ पे ध्यान दो आप, यहाँ पर जो अरे हम पास कर रहे हैं ना इंट ए आर आर, वो, वो बाय रेफरेंस ही पास हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी वैल्यू आप यहाँ पर चेंज कर रहे हो ना ए आर आर में, वो इधर भी रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। इंट ए आर आर, ये सी स्टाइल ए आर आर है ना, सी स्टाइल अरे है, int A R R double bracket, मतलब स्क्वायर ब्रैकेट ऐसे पास जब भी करते हैं हम लोग तो वो बाय रेफरेंस ही पास होता है। इसका मतलब यहाँ पर जो भी आप चेंज करोगे ना इस ए आर आर पे, तो आप चेंज कर तो रहे हो, ये रहा, उसकी वैल्यू चेंज कर रहे हो आप, है ना, सॉर्ट कर रहे हो उसको, मर्ज कर रहे हो तो सॉर्टेड फैशन में मर्ज कर रहे हो, तो जो भी चेंजेस आप इस फंक्शन में करोगे वो इस फंक्शन में भी रिफ्लेक्ट हो जाएगा। इस यहाँ पर ए आर आर जो है इस पर भी वो चेंजेस रिफ्लेक्ट हो जाएगा क्योंकि वो बाय रेफरेंस पास हो रहा है। अरे ठीक है, तो यहाँ तक आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो चुका होगा। कोई भी डाउट होता है raise in the comment section और try to help you out. See you in the next video. Thank you.